C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ।
ये है अध्याय सोलह, संख्याओं के साथ खेलना। पृष्ठ संख्या दो सौ उनसठ से लेकर पृष्ठ संख्या दो सौ बहत्तर तक। आइए सुनते हैं पाठ सोलह, संख्याओं के साथ खेलना। पृष्ठ संख्या दो सौ उनसठ। सोलह दशमलव एक। आप विभिन्न प्रकार की संख्याओं, जैसे प्राकृत संख्याओं, पूर्ण संख्याओं, पूर्णांकों और परिमेय संख्याओं के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। आप इनके अनेक रोचक गुणों का भी अध्ययन कर चुके हैं। कक्षा छह में हमने गुणनखंडों और गुणजों को ज्ञात करने की खोज की तथा यह भी देखा कि इनके बीच में क्या संबंध ज्ञात किए जा सकते हैं। इस अध्याय में हम संख्याओं के बारे में और अधिक विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। ये अवधारणाएँ विभाज्यता के नियमों की जांच यानी टेस्ट्स ऑफ़ डिविजिबिलिटी के औचित्य को समझने में सहायता करेंगी। सोलह दशमलव दो व्यापक रूप में संख्याएँ। आइए एक संख्या बावन लें और उसे इस रूप में लिखें। बावन बराबर है पचास जमा दो बराबर है दस गुणा पाँच जमा दो। इसी प्रकार संख्या सैंतीस को इस प्रकार लिखा जा सकता है। सैंतीस बराबर है दस गुणा तीन जमा सात। व्यापक रूप में अंकों ए और बी से बनी किसी दो अंकों की संख्या ए बी को इस रूप में लिखा जा सकता है। ए बी बराबर है दस गुणा ए जमा बी बराबर है दस ए जमा बी। बी ए के बारे में क्या कहा जा सकता है? बी ए बराबर है दस गुणा बी जमा ए बराबर है दस बी जमा ए। यहाँ ए बी का अर्थ ए गुणा बी नहीं है। आइए अब संख्या तीन सौ इक्यावन को लें।
यह एक तीन अंकों की संख्या है। इस संख्या को भी इस रूप में लिखा जा सकता है। तीन सौ इक्यावन बराबर है तीन सौ जमा पचास जमा एक बराबर है सौ गुणा तीन जमा दस गुणा पाँच जमा एक गुणा एक। इसी प्रकार चार सौ सत्तानवे बराबर है सौ गुणा चार जमा दस गुणा नौ जमा एक गुणा सात। व्यापक रूप में अंकों ए, बी और सी से बनी किसी तीन अंकों की संख्या ए बी सी को इस रूप में लिखा जा सकता है। ए बी सी बराबर है सौ गुणा ए जमा दस गुणा बी जमा एक गुणा सी बराबर है सौ ए जमा दस बी जमा सी। इसी प्रकार सी ए बी बराबर है सौ सी जमा दस ए जमा बी। बी सी ए बराबर है सौ बी जमा दस सी जमा ए इत्यादि। पृष्ठ संख्या 260 प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित संख्याओं को व्यापक रूप में लिखिए। एक, पच्चीस, दो, तिहत्तर, तीन, एक सौ उनतीस, चार, तीन सौ दो। दो, निम्नलिखित को सामान्य रूप में लिखिए। एक, दस गुणा पाँच जमा छः, दो, सौ गुणा सात जमा दस गुणा एक जमा आठ, तीन, सौ ए जमा दस सी जमा बी। सोलह दशमलव तीन संख्याओं के साथ खेल। एक, अंकों का पलटना, दो अंकों की संख्या। मीनाक्षी ने सुंदरम से कोई दो अंकों वाली संख्या सोचने को कहा तथा यह भी कहा कि वह अब जैसा कहती जाए, वह उसी प्रकार करता जाए। उनके वार्तालाप को निम्नलिखित आकृति में दर्शाया गया है। आगे पढ़ने से पहले कृपया आकृति का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें। मीनाक्षी और सुंदरम में वार्तालाप, पहला दौर। मीनाक्षी कहती है, दो अंकों की संख्या चुनो। सुंदरम जवाब देता है, ठीक है। वह उनचास चुनता है। मीनाक्षी कहती है, नई संख्या प्राप्त करने के लिए अंकों को पलट दो। सुंदरम कहता है, ठीक है, मैं करता हूँ। वह चौरानवे प्राप्त करता है। मीनाक्षी कहती है, इसे उस संख्या में जोड़ो जिससे तुमने प्रारंभ किया था। सुंदरम कहता है ठीक है। वह 143 प्राप्त करता है। मीनाक्षी कहती है, अब प्राप्त संख्या को 11 से भाग दो। सुंदरम जवाब देता है ठीक है। वह तेरह प्राप्त करता है। मीनाक्षी कहती है, अब कोई शेष फल नहीं होगा। सुंदरम कहता है, हाँ, तुम ठीक कहते हो, परंतु तुम्हें कैसे ज्ञात हुआ? यहाँ ऐसा होता है कि सुंदरम उनचास चुनता है, अंक पलटने पर तब उसे संख्या चौरानवे प्राप्त होती है, फिर वह इन संख्याओं को जोड़कर उनचास जमा चौरानवे बराबर है एक सौ तिरतालीस प्राप्त करता है। अंत में उसने इस संख्या को ग्यारह से भाग देकर एक सौ तिरतालीस भाग ग्यारह बराबर है तेरह प्राप्त किया और कोई शेष फल नहीं रहा। यही वह बात है जो मीनाक्षी ने पहले से ही बताई, अर्थात प्रागुक्ति की है। प्रयास कीजिए। जांच कीजिए कि यदि सुंदरम ने निम्नलिखित संख्याएं चुनी होती तो परिणाम क्या प्राप्त होते। एक सत्ताईस, दो उनतालीस, तीन चौसठ, चार सत्रह। आइए अब देखें कि क्या हम मीनाक्षी की चतुराई यानी ट्रिक को स्पष्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कि सुंदरम संख्या ए बी चुनता है, जो दो अंकों की संख्या दस ए जमा बी का संक्षिप्त रूप है। अंकों को पलटने पर वह संख्या बी ए बराबर है दस बी जमा ए प्राप्त करता है। इन दोनों संख्याओं को जोड़ने पर वह प्राप्त करता है।
कोष्ठक के अंदर दस ए जमा बी जमा कोष्ठक के अंदर दस बी जमा ए बराबर है ग्यारह ए जमा ग्यारह बी बराबर है ग्यारह कोष्ठक के अंदर ए जमा बी। अतः प्राप्त योग सदैव ग्यारह का एक गुणज यानी मल्टीपल है, जैसा कि मीनाक्षी ने दावा किया है। ध्यान दीजिए कि यदि हम योग को 11 से भाग दें तो भागफल कोष्ठक में ए जमा बी प्राप्त होता है। ये भागफल चुनी हुई संख्या ए बी के अंकों के योग के बराबर है। आप उपरोक्त की जांच कितनी भी दो अंकों की संख्याओं को लेकर कर सकते हैं। मीनाक्षी और सुंदरम का खेल जारी रहता है।
मीनाक्षी कहती है, एक अन्य दो अंकों की संख्या के बारे में सोचो, परंतु मुझे वह संख्या नहीं बताना। सुंदरम कहता है, ठीक है। मीनाक्षी कहती है, अब अंकों को पलटो और बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाओ। सुंदरम जवाब देता है, मैंने घटा लिया है, अब आगे क्या करना है? मीनाक्षी कहती है, अब अपने उत्तर को नौ से भाग दो। मेरा दावा है कि शेषफल शून्य होगा। सुंदरम कहता है, हाँ, तुम सही कह रही हो। वास्तव में यहाँ शेषफल शून्य ही है, परंतु इस बारे में मैं जानता हूँ कि तुम इस बारे में कितनी निश्चिंत क्यों हो। वास्तव में सुंदरम ने संख्या उनतीस सोची थी। इसके अंकों को पलटकर उसने संख्या बानवे प्राप्त की। फिर उसने बानवे घटा उनतीस बराबर है तिरसठ प्राप्त किया तथा अंत में उसने तिरसठ भाग नौ ज्ञात किया, जो भागफल सात देता है और शेषफल शून्य है। प्रयास कीजिए, जांच कीजिए कि यदि सुंदरम ने उपरोक्त के लिए निम्नलिखित संख्या चुनी होगी तो क्या परिणाम प्राप्त होते? एक सत्रह, दो इक्कीस, तीन छियानवे, चार सैंतीस। आइए समझें कि किस प्रकार सुंदरम मीनाक्षी की दूसरी चतुराई को स्पष्ट करता है। अब वह ऐसा करने में आत्मविश्वास का अनुभव करने लगा है। पृष्ठ संख्या दो सौ बासठ। मान लीजिए कि वह दो अंकों की संख्या ए बी बराबर है दस ए जमा बी चुनता है। अंकों को पलटने पर वह संख्या बी ए बराबर है दस बी जमा ए प्राप्त करता है। अतः मीनाक्षी उसे बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाने को कहती है। यदि दहाई का अंक इकाई के अंक से बड़ा है, अर्थात ए बी से बड़ा है, तो वह इस प्रकार घटाता है। कोष्ठक में दस ए जमा बी घटा कोष्ठक में दस ए जमा बी बराबर है दस ए जमा बी घटा दस बी घटा ए बराबर है नौ ए घटा नौ बी बराबर है नौ कोष्ठक में ए घटा बी।
यदि इकाई का अंक दहाई के अंक से बड़ा है, अर्थात बी ए से बड़ा है तो वह इस प्रकार घटाता है। कोष्ठक में दस बी जमा ए घटा कोष्ठक में दस ए जमा बी बराबर है नौ कोष्ठक में बी घटा ए। निसंदेह, जब ए बराबर है बी तो वह शून्य प्राप्त करता है। प्रत्येक स्थिति में परिणामी संख्या नौ से विभाज्य है, अतः शेषफल शून्य है। ध्यान दीजिए कि यदि हम घटाने पर प्राप्त परिणामी संख्या को नौ से भाग दें तो हमें a बड़ा है b से या a छोटा है b से के अनुसार कोष्ठक में a घटा b या कोष्ठक में b घटा a प्राप्त होता है। आप कोई भी अन्य दो अंकों की संख्याएँ लेकर उपरोक्त तथ्य की जाँच कर सकते हैं। दो, अंकों का पलटना, तीन अंकों की संख्या। अब सुंदरम की बारी है कि वह कुछ चतुराइयों को दिखाए। सुंदरम कहता है, एक, तीन अंकों की संख्या सोचो, परंतु इसके बारे में मुझे नहीं बताना। मीनाक्षी जवाब देती है, ठीक है। सुंदरम कहता है, अब इन अंकों को उल्टे क्रम में, यानी पलटते हुए लेकर एक नई संख्या बनाओ और बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाओ। मीनाक्षी कहती है, ठीक है, मैंने घटा लिया है, आगे क्या करना है? सुंदरम कहता है, अपने उत्तर को निन्यानवे से भाग दीजिए। मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि शेषफल शून्य होगा। वास्तव में मीनाक्षी ने तीन अंकों की संख्या तीन सौ उनचास चुनी थी, इसलिए उसने प्राप्त किया। एक, अंक पलटने पर संख्या नौ सौ तिरतालीस, दो, अंतर नौ सौ तिरतालीस घटा तीन सौ उनचास बराबर है पाँच सौ चौरानवे, तीन, विभाजन पाँच सौ चौरानवे भाग निन्यानवे बराबर है छह, शेषफल शून्य के साथ। प्रयास कीजिए। जाँच कीजिए कि यदि मीनाक्षी ने निम्नलिखित संख्याएँ चुनी होती तो परिणाम क्या प्राप्त होता। प्रत्येक स्थिति में अंत में प्राप्त हुए भागफल का यह रिकॉर्ड देखिए। एक एक सौ बत्तीस, दो चार सौ उनहत्तर, तीन सात सौ सैंतीस, चार नौ सौ एक। आइए समझें कि यह चतुराई कैसे कार्य करती है। मान लीजिए कि मीनाक्षी द्वारा चुनी हुई तीन अंकों की संख्या ए बी सी बराबर है सौ ए जमा दस बी जमा सी।
पृष्ठ संख्या दो अंकों को पलटने पर वह संख्या सी बी ए बराबर है सौ सी जमा दस बी जमा ए प्राप्त करती है। घटाने पर प्राप्त होगा एक। यदि ए सी से बड़ा है तो संख्याओं का अंतर है। कोष्ठक में सौ ए जमा दस बी जमा सी घटा कोष्ठक में सौ सी जमा दस बी जमा ए बराबर है सौ ए जमा दस बी जमा सी घटा सौ सी घटा दस बी घटा ए बराबर है निन्यानवे ए घटा निन्यानवे सी बराबर है निन्यानवे कोष्ठक में ए घटा सी। दो, यदि सी ए से बड़ा है तो संख्याओं का अंतर है कोष्ठक में सौ सी जमा दस बी जमा ए घटा कोष्ठक में सौ ए जमा दस बी जमा सी बराबर है निन्यानवे सी घटा निन्यानवे ए बराबर है निन्यानवे कोष्ठक में सी घटा ए। तीन, निसंदेह यदि ए बराबर है सी तो अंतर शून्य है। प्रत्येक स्थिति में परिणामी संख्या निन्यानवे से विभाज्य है, इसलिए शेषफल शून्य प्राप्त होता है। ध्यान दीजिए कि भागफल कोष्ठक में सी घटा ए होगा। आप तीन अंकों की अन्य संख्याएँ लेकर इसी तथ्य की जाँच कर सकते हैं। तीन, दिए हुए तीन अंकों से तीन अंकों की संख्याएँ बनाना। अब एक बार फिर मीनाक्षी की बारी है। मीनाक्षी कहती है, तीन अंकों की कोई संख्या सोचो। सुंदरम कहता है, ठीक है, मैंने ऐसा कर लिया है। मीनाक्षी कहती है, अब इस संख्या का प्रयोग दो अन्य तीन अंकों की संख्याएँ बनाने में इस प्रकार करो। यदि तुमने एबीसी चुनी है तो एक, पहली संख्या सी ए बी अर्थात इकाई का अंक उस संख्या के सबसे बाएँ सिरे पर पहुँच गया है। दो, अन्य संख्या बी सी ए अर्थात सैकड़े का अंक उस संख्या के सबसे दाएँ सिरे पर पहुँच गया है। अब इन संख्याओं को जोड़ो, परिणामी संख्या को सैंतीस से भाग दो। मेरा दावा है कि शेषफल शून्य होगा। सुंदरम कहता है, हाँ तुम सही हो। वास्तव में सुंदरम ने तीन अंकों की संख्या दो सोची थी। जैसे मीनाक्षी ने करने को कहा था, वैसा करने के पश्चात उसने संख्याएँ 723 तथा 372 पाई। अतः उसने यह किया।
दो सौ सैंतीस जमा सात सौ तेईस जमा तीन सौ बहत्तर बराबर है एक हज़ार तीन सौ बत्तीस। फिर उसने परिणामी संख्या एक हज़ार तीन सौ बत्तीस को सैंतीस से भाग दिया। एक हज़ार तीन सौ बत्तीस भाग सैंतीस बराबर है छत्तीस। शेषफल शून्य के साथ। तीन अंकों दो, तीन और सात का प्रयोग करके तीन अंकों वाली सभी संख्याएँ बनाइए तथा इनका योग ज्ञात कीजिए। जाँच कीजिए कि क्या यह योग सैंतीस से विभाज्य है। क्या यह संख्या ए बी सी के तीनों अंकों ए, बी और सी से बनी सभी संख्याओं के योग के लिए सत्य है। प्रयास कीजिए। जाँच कीजिए कि यदि सुंदरम ने निम्नलिखित संख्याएँ सोची होती तो परिणाम क्या प्राप्त होता। एक चार सौ सत्रह, दो छह सौ बत्तीस, तीन एक सौ सत्रह, चार नौ सौ सैंतीस। पृष्ठ संख्या दो सौ चौसठ। क्या यह चतुराई सदैव कार्य करती है? आइए समझें। ए बी सी बराबर है सौ ए जमा दस बी जमा सी सी ए बी बराबर है सौ सी जमा दस ए जमा बी बी सी ए बराबर है सौ बी जमा दस सी जमा ए ए बी सी जमा सी ए बी जमा बी सी ए बराबर है एक सौ ग्यारह कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी बराबर है सैंतीस गुणा तीन कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी जो सैंतीस से विभाज्य है। सोलह दशमलव चार अंकों के लिए अक्षर। यहाँ हमारे सम्मुख कुछ पहेलियाँ हैं, जहाँ एक अंक गणितीय प्रश्न में अंकों के स्थानों पर अक्षर होते हैं तथा समस्या यह ज्ञात करने की है कि कौन सा अक्षर किस अंक को निरूपित करता है। अतः यह एक प्रकार के कोड को हल करने जैसी बात है। प्रायः हम योग और गुणन की समस्याओं तक सीमित रहेंगे। ऐसी पहेलियों को हल करते समय अपनाए जाने वाले दो नियम ये हैं। एक, पहेली में प्रत्येक अक्षर केवल एक ही अंक को प्रदर्शित करना चाहिए। एक अंक केवल एक ही अक्षर से प्रदर्शित किया जाना चाहिए। दो, एक संख्या का पहला अंक शून्य नहीं हो सकता। इस प्रकार हम संख्या तिरसठ को शून्य छः तीन या शून्य शून्य छः तीन ना लिखकर तिरसठ लिखते हैं। एक नियम जिसका हमें पालन करना है, वह यह है कि एक पहेली का केवल एक ही उत्तर होना चाहिए। उदाहरण एक, निम्नलिखित योग में Q ज्ञात कीजिए।
थ्री वन क्यू जमा वन क्यू थ्री बराबर है पाँच सौ एक। हल, यहाँ केवल एक अक्षर क्यू है जिसका हमें मान ज्ञात करना है। इकाई के स्तंभ में उपरोक्त योग का अध्ययन कीजिए। Q जमा तीन से हमें एक प्राप्त होता है, अर्थात एक संख्या जिसकी इकाई का अंक एक है। ऐसा होने के लिए Q अंक आठ होना चाहिए। अतः इस पहेली को नीचे दर्शाए अनुसार हल किया जा सकता है। 318 जमा एक सौ तिरासी बराबर है 501 अर्थात Q बराबर आठ है। उदाहरण दो, निम्नलिखित योग में A और B ज्ञात कीजिए। A जमा B जमा A बराबर है B A। पृष्ठ संख्या दो सौ पैंसठ। हल, इसमें दो अक्षर A और B हैं जिनके मान ज्ञात किए जाने हैं। इकाई के स्तंभ में योग का अध्ययन कीजिए। तीन ए का योग एक ऐसी संख्या है जिसकी इकाई का अंक ए है, अतः दो ए का योग एक ऐसी संख्या होनी चाहिए जिसकी इकाई का अंक शून्य हो। यह तभी होगा जब a बराबर है शून्य हो या a बराबर है पांच हो। यदि a बराबर शून्य है तो योग शून्य जमा शून्य जमा शून्य होगा, जिससे b बराबर है शून्य हो जाएगा। हम इसे नहीं चाहेंगे क्योंकि इसमें a बराबर है b हो जाएगा और b a के दहाई का अंक भी शून्य हो जाएगा, इसलिए हम इसे छोड़ देते हैं। अतः a बराबर पांच है, इसलिए यह पहेली नीचे दर्शाए अनुसार हल होगी। पांच जमा पांच जमा पांच बराबर है पंद्रह, अर्थात a बराबर है पांच और b बराबर है एक। उदाहरण तीन, a और b को ज्ञात कीजिए। बी ए गुणा बी तीन बराबर है पांच सात ए। हल, यहाँ भी दो अक्षर a और b हैं जिनके मान ज्ञात किए जाने हैं। क्योंकि तीन गुणा a के इकाई का अंक a है, इसलिए या तो a बराबर शून्य है या a बराबर पांच है। अब b पर गौर कीजिए, यदि b बराबर एक हो तो बी ए गुणा बी थ्री का मान अधिक से अधिक उन्नीस गुणा उन्नीस अर्थात तीन सौ इकसठ होगा, परंतु यहाँ गुणनफल सत्तावन ए है जो 500 से अधिक है।
अतः b बराबर है एक नहीं हो सकता। यदि b बराबर है तीन हो तो बी ए गुणा बी थ्री का गुणनफल 30 गुणा तीस से अधिक होगा, अर्थात यह 900 से अधिक होगा। परंतु पाँच सात ए का मान 600 से कम है, अतः b बराबर है तीन नहीं हो सकता। उपरोक्त दोनों तथ्यों को दृष्टिगत रखते हुए b का मान केवल दो ही हो सकता है। अतः दिया हुआ गुणन या तो 20 गुणा तेईस होगा या 25 गुणा तेईस होगा। पहली संभावना नहीं हो सकती क्योंकि 20 गुणा तेईस बराबर है 460, परंतु दूसरी संभावना सही है क्योंकि 25 गुणा तेईस बराबर है 575, अतः a बराबर है 5 और b बराबर है 2। 25 गुणा तेईस बराबर है 575। पृष्ठ संख्या दो सौ छियासठ। इन्हें कीजिए। दो अंकों की एक संख्या ए बी लिखिए तथा इसके अंकों को पलटने पर प्राप्त संख्या बी ए लिखिए। इनका योग ज्ञात कीजिए। मान लीजिए यह योग एक तीन अंकों की संख्या डी ए डी है, अर्थात ए बी जमा बी ए बराबर है डी ए डी, कोष्ठक में दस ए जमा बी जमा कोष्ठक में दस बी जमा ए बराबर है डी ए डी, ग्यारह कोष्ठक में ए जमा बी बराबर है डी ए डी। योग कोष्ठक में ए जमा बी संख्या 18 से अधिक नहीं हो सकता। क्यों? क्या डी ए डी ग्यारह का एक गुणज है? क्या डी ए डी एक सौ अट्ठानवे से कम है? एक सौ अट्ठानवे तक तीन अंकों की ऐसी सभी संख्याएँ लिखिए जो 11 की गुणज हैं। ए और डी के मान ज्ञात कीजिए। प्रश्नावली 16.1 निम्नलिखित में से प्रत्येक में अक्षरों के मान ज्ञात कीजिए तथा संबद्ध चरणों के लिए कारण भी दीजिए। एक, तीन ए जमा पच्चीस बराबर है बी दो। दो, चार ए जमा अट्ठानवे बराबर है सी बी थ्री। तीन, एक ए गुणा ए बराबर है नौ ए। चार ए बी जमा सैंतीस बराबर है छः ए। पाँच ए बी गुणा तीन बराबर है सी ए बी।
छः ए बी गुणा पाँच बराबर है सी ए बी। सात ए बी गुणा छः बराबर है बी बी बी। आठ ए एक जमा एक बी बराबर है बी शून्य। नौ दो ए बी जमा ए बी एक बराबर है बी एक आठ। दस एक दो ए जमा छ ए बी बराबर है ए शून्य नौ। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.